इस वीडियो मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने Snapchat के स्ट्रिक को कैसे recover कर सकते हो स्ट्रिक को recover करने के लिए कुछ आपकी details की जरूत पड़ेगी और कुछ आपके friends की details की जरूत पड़ेगी आपकी details जरूत पड़ने वाली है वो है आपका username आपका email address और आपका phone number जिससे अपने Snapchat का account बनाया है उसके अलब आपने जिस भी phone से अपने Snapchat के account को बनाया है उसका brand और model number की जरूत पड़ेगी आपको simply अपना Snapchat खोल लेना होगा उसके अपको simply profile वाले icon पे click करना होगा और यहाँ पर आपको एक setting option देखने को मेरेगा आपको simply इस पर click करना होगा और यहाँ से आप देख सकते हो आप अपना username, phone number और email address find कर लोगे इसके अलावा brand आपको मालूम होगा आपको model number आपको about phone से देख लेना है यहाँ आप देख सकते हो device का मेरा model number है note 5 pro और यह मेरा device MI का है आपका realme का होगा या vivo का होगा या किसी और का हो सकता है इसके अलावा जिस इसके आपको जरूरत पढ़ेगी हो है आपके दोस्त जिसके साथ आपकी strict duty है उसका username तो मेरी इस friend के साथ duty है तो मैं इस पर simply click करूँगा और इसके profile पर जाऊँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर उसकी username आ गई है आपको अपने friend की भी username कोपी करके रख लेनी है इसकी भी जरूरत पढ़ने वाली है उसके आपको आपको अपने profile वाले icon पर click करना होगा और यहाँ आनेक बाद आपको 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 थोड़ा सा नीचे scroll करना है उसके support में आपको एक option देखने को मिल जाएगा I have a privacy question आपको simply इस पर click करना होगा यहाँ आपको एक option देखने को मिलेगा My snap astrick disappeared या फिर यहाँ ऐसा भी हो सकता है My snap astrick is missing आपको simply उसके click करना होगा उसके दिए अपने आप यहाँ चूज हो जाएगा I lost my snap astrick उसके आपको थोड़ा सा नीचे scroll करना है और यहाँ पर कुछ feel करने के लिए आपको बूला जाएगा आपको simply यहाँ पर अपना username feel करना है जो मैंने बताया था उसके email address और phone number आपको अपना feel करना है जिससे आपका account है उसके आपको यहाँ device feel करना है जिससे आपने अपना snapchat का account बनाया है उसके उस friend का username आपको यहाँ feel करना है जो मैंने आपको note करने के लिए कहा था उसके अलावा आपको यहाँ बताना है कि आपकी जो streak है वो कब तूटी है वें डिद यू start having this issue आपकी streak कब तूट गई है उसके आपको यहाँ बताना है कि आपके streak तूटने से पहले कितनी streak बनी होई थी मेरी 50 की आसपास की थी तो मैं यहाँ 50 फिल कर दूँगा उसके do you see the glass icon आपको simply यहाँ नो पर click करना है ताकि इन्हें ऐसा ना लगे कि हमने जान बुच कर snap streak को तोड़ी है मैं फ्रेंड we struggled a lot to create this streak of 50 मेरी 50 की थी तो मैंने 50 लिखी आपकी जितनी होगी उतनी लिखोगे please help me thank you यह details को feel कर लेने के बाद आपको simply यहाँ send बाले बटम पर click करना होगा अगले step में आपको verify करना पड़ेगा मुझे यहाँ by skill को verify करने के लिए बोला जा रहा है तो मैं verify कर दूँगा उसका simply आपको यहाँ verify वाले बटम पर click करना होगा verify करने के बाद आपको कुछ इस तरीकी का interface देखने को मिलेगा इसके 24 hours में आपकी जो problem है वो resolve कर दी जाएगी फ्रेंड की video को काफी informative लगी होगी अगर इस video से related कोई query आपके दिमांग में चल रही है तो आप हमें comment सक्से में पूछ सकते हो और अगर comment करने जा ही रहे हो तो रास्त्रीम आपको एक subscribe का button मिलेगा आप उसे भी दबा सकते हो और अगर आप हमसे Snapchat पर भी जुड़ना चाहते हो तो आप हमारी Snapchat के ID भी note कर सकते हो फिलाल इस video के लिए इतना ही thank you so much